हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आज मैं आपको राजस्थानी गट्टे की सब्ज़ी बनाना सिखा रही हूँ। इसकी मेरे पास बहुत पहले से डिमांड आ रही थी, थोड़ा सा लेट हो गया है, तो शुरू करते हैं राजस्थानी गट्टे की सब्ज़ी। इसके लिए लेंगे हम एक बाउल बेसन, उसमें थोड़ा सा मोन डालेंगे और थोड़ा सा डालेंगे मीठा सोडा। इसे अच्छे से मिला लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे अच्छे से गूंद लेंगे। बेसन बहुत चिपचिपा होता है, इसीलिए इसमें पानी बिल्कुल थोड़ा थोड़ा और हल्के हाथ से डालेंगे। ये देखिए बिल्कुल तैयार हो गया है और ये थोड़ा चिपचिपा है, इसीलिए हम इसके ऊपर हल्का सा हल्के हाथ से तेल का हाथ लगा देंगे चिकनाई का। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से इसे हम थोड़ी सी देर के लिए रख देंगे। इतने ही हम एक बाउल में पानी लेंगे, इसे बॉईल करेंगे पानी को। देखिए पानी गर्म हो गया है, इतने हमारा आटा देखो तैयार हो गया है। हमने चिकनाई लगा दी थी, इसीलिए यह बिल्कुल भी अब चिपचिपा नहीं कर रहा है। इसके हम पीस काट लेंगे रोल बनाकर। देखिए इसके हम चार या पांच पीस कट जाएंगे जितने भी, और चक्कू की नोक पर हम हल्का हल्का पानी लगाते रहेंगे। ये देखिए इसे हम अच्छे से बेल लेंगे गोल गोल और छोटे छोटे टुकड़ों में काटेंगे। पानी ज़रूर लगाते रहें चक्कू पे। ये देखिए छोटे छोटे टुकड़ों में इसे हम काटते रहेंगे। शेप एक जैसी रखें, गट्टे खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। फिर देखिए चक्कू में जब भी थोड़ा सा चिपचिपापन आए इसमें हल्का हल्का पानी लगाते रहें। ये देखिए हमारे गट्टे बिल्कुल तैयार हो गए हैं और हमारा पानी भी बॉईल हो गया है। हम इन्हें थोड़ा थोड़ा करके पानी के अंदर डालते रहेंगे जैसे जैसे ये तैयार होंगे। ठंडे पानी में नहीं डालने हैं, पानी को हल्का सा गर्म होने दें, उसके बाद ही गट्टों को हम बना बना कर उसमें डालते रहेंगे। बाकी गट्टे भी हम तैयार कर लेते हैं। देखिए फटाफट इन्हें हम एक नॉर्मल शेप में छोटे छोटे, ज़्यादा बड़े पीस नहीं ले, नहीं तो खाने की टेस्ट नहीं आएगा और मसाला भी पूरी तरीके से इसमें मिलेगा नहीं। ये बिल्कुल छोटे छोटे से गट्टे हम इसे काट लेंगे। बहुत ही खाने में टेस्टी और बहुत ही लाजवाब सब्जी होती है राजस्थानी, और बहुत लोग शौक से खाते हैं। देखिए हमारे गट्टे बिल्कुल करीब करीब काट ले, कट काट करके हम इन्हें छोटा छोटा हाथ के हाथ चक्कू पे पानी बराबर लगाते रहें। देखिए इसे चटपटे मसाले में भी बहुत टेस्टी लगती है ये सब्ज़ी। कई लोग इसे चटपटा खाना पसंद करते हैं और कई लोग इसमें हल्का मसाला ही पसंद करते हैं। तो आप इसे जिस तरीके से भी खाना चाहें उस तरीके से बनाएं। ये देखिए हमारे गट्टे बिल्कुल तैयार हो गए हैं। इसे हम थोड़ी सी देर के लिए बॉईल करेंगे। इतने ये बॉईल होंगे इतने हम इसका तड़का तैयार कर लेते हैं। एक कढ़ाई लेंगे, उसमें थोड़ा सा रिफाइंड डालेंगे। रिफाइंड तेल, कोई भी कुकिंग ऑयल आप यूज़ कर सकते हैं, देसी घी में भी बना सकते हैं। इसमें अब हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा। तेल गर्म होने के बाद जीरा बिल्कुल तिड़क गया है।
इसे हल्का सा चटकने दें। इसमें डालेंगे हम लहसुन और लहसुन को हम अच्छे से भून लेंगे। और इस बिल्कुल बारीक काट के डालें ताकि ये जो है बाद में मैश हो जाए। अब इसमें हम डालेंगे करीबन दो प्याज मीडियम साइज़ की। लहसुन और प्याज ऑप्शनल है, आप नहीं भी खाते हैं तो इसको आप अवॉइड कर सकते हैं, ना डालें। बाकी लहसुन प्याज जो है डालकर सब्ज़ी का टेस्ट बढ़ ही जाता है। इसे हम अच्छे से हल्का पिंक कलर का भून लेंगे और हम अब इसमें डालेंगे, देखिए बिल्कुल गुलाबी होने दें, इसे आराम से चलाते रहें, लगने ना दें। ये देखिए हमारी खुशबू आनी शुरू हो गई है। इसमें हम मैंने डाले हैं चार छोटे साइज़ के टमाटर, छोटे छोटे काट के डालें, इसे अच्छे से मिला लेंगे। हल्की हल्की सी भीनी भीनी महक आने लगी है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। दोस्तों ये खाने में बहुत ही टेस्टी भी है और लाजवाब भी है। देखिए टमाटर को हम हल्का सा ताकि पक जाए, इसमें थोड़ा सा मैंने अदरक डाला है कटा हुआ, इसमें हरी मिर्च डाली है तीन चार, थोड़ा सा कटा हुआ धनिया। बस अब हम इसे अच्छे से मिला देंगे। तड़के को बराबर चलाते रहें। टमाटर थोड़े से कैड़े होते हैं तो इसको हम हल्का सा ढक भी दें। अब इसमें मसाले डालेंगे हम नमक, थोड़ी सी हल्दी आधी चम्मच, और आधी चम्मच ही हमने इसमें डाला है आमचूर पाउडर। इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। मसाला जब तक भुन नहीं जाता इसका टेस्ट भी नहीं आता। ये देखिए हमारे गट्टे में मसाला बिल्कुल अच्छे से तड़के में मिक्स हो गया है। अब हम इसे ग्राइंडर की सहायता से, खड़े मसाला अच्छा नहीं लगता है इसीलिए इसे ग्राइंडर की सहायता से हम इसे अच्छे से पीस लेंगे। हल्का सा मसाला अगर लेजदार हो जाएगा, ये देखिए बिल्कुल आराम से पीस लें। अगर ग्राइंडर नहीं है तो आप इसको ठंडा करके मिक्सी में भी पीस सकते हैं या फिर मथनी की सहायता से इसे पीस लें। मसाला हमारा ये देखो बिल्कुल अच्छे से बारीक हो गया है। बारीक ग्रेवी का टेस्ट ही अलग आता है, मिक्स हो जाता है। ये खड़े मसालों में फिर पानी अलग-अलग दिखाई देता है सब्जी में। ये देखिए इसे हम अच्छे से मैश कर लेंगे। हमारी ग्रेवी बिल्कुल करीब करीब तैयार हो गई है। दोस्तों बहुत ही अच्छी महक आ रही है। इसे आप बनाएं, अपने दोस्तों को भी खिलाएं। देखो ग्रेवी तैयार हो गई है। अब हम इसमें मिलाएंगे पानी, करीबन एक गिलास पानी।
गट्टों के हिसाब से ये थोड़े से पतले भी अच्छे लगते हैं, लिपटवा टाइप के। ये देखिए, अब गट्टे हमारे देखो बिल्कुल तैयार हो गए हैं और फूल गए हैं। हमने इसमें हल्का सा मीठा सोडा डाला था ताकि ये सॉफ्ट बने। अब हम इसे ग्रेवी में मिक्स कर देंगे। इसे हम बिल्कुल खाली गट्टे गट्टे डालने हैं, इसकी तरी नहीं यूज़ करनी है, नहीं तो सब्जी का रंग फीका हो जाएगा और टेस्ट भी बदल जाएगा। ये देखिए, बिल्कुल हमारी गट्टे की सब्ज़ी तैयार हो गई है। अब हम इसे धनिया धनिया से सजाएंगे। देखिए, बिल्कुल तैयार है दोस्तों गट्टे की सब्ज़ी खाने के लिए। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।